मुवी की स्टार्टिंग में हम एक क्राइम सीन वाले प्लेस को देखते हैं जहाँ पर कुछ पुलिस वाले मिलकर यहां का मुवायना कर रहे हैं यहां पुलिस पतालगाने की कोषिस कर रहे हैं कि यह सब कैसे हुआ यहां पर कोई भी जिन्दा सक्स उन्हें नहीं मिलता है और जब पुलिस बेशिमेंट में जाती है तो वहाँ पर उनके होस ही उड़ जाते हैं लेकिन यहां यहां यह आखिरकार हुआ कैसे इसे जानने के यह हमें 24 hours पहले जाना पड़ेगा यहां पर हम Maxine नाम की एक लड़की और उसके अमीर बॉइफ्रेंड वेन को देखते हैं वेन जो की एक movie producer है और वो इस समय भी movie की shooting के लिए ही जा रहे हैं इन दोनों के लावा इनके crew में जो actors हैं उनके नाम Bobby और Jackson है और इनके helper से लोरेन और आरजे निकोल हैं यह सभी लोग एक adult film की shooting करने के लिए जा रहे होते हैं और movie का name दे फार्मर्स डॉटर है अब जैसा कि इनके shooting की location काफी दूर है तो वो रास्ते में break लेते हुए एक gas station पर रुखते हैं इस जगे पर वो gas भी भरवाते हैं और अपने कुछ जरूरत की चीज़े भी यहीं करीते हैं समान ले लेने के बाद में अब वो यहां से निकलते हैं लेकिन कुछ दूर जाने के बार रास्ते में उन्हें थोड़ी भीड दिखाए देती है यहां actually एक cow का बहुत बुरी तरह से accident हो गया था जिसे देख के Maxine की तो तब्यत ही कराब हो जाती है इस चीज को ignore करते हुए यहां से आगे बढ़ने के बाद में आखिर कार वो उस farmhouse के पास में पहुँच जाते हैं जहां पर इनकी shooting location है अब यहां पर आने के बाद में वेन कार को रोक कर घर के मालिक से मिलने के लिए जाता है वेन डूर पर नौक करता है तो अंदर से जो old बंदा निकलता है वो वेन पर gun point करते हुए कहता है कि तुम यहां पर क्यों आये हो यहां पर किसी का आना allow नहीं है लेकिन अब वेन कहता है कि हमारी phone पर बात हुई थी और मैं वो नहीं हूँ जो आप सोच रहे हो जिसके बाद में यह old बंदा जिसका नाम Howard है उसे ध्यान आ जाता है और वो इन सभी को पास के cabin के पास में चलने को कहता है अब इधर जब बाकी लोग कार से उतर रहे होते हैं तो मैकसिन को घर के खिड़की पर कोई अजीब सा सक्स घूरते हुए दिखता है लेकिन मैकसिन इस बात को इग्नोर करके आगे चली जाती है हवर्ड इनको cabin दिखाते हुए कहता है कि ये जगा अब तुम लोगों की है बस कुछ ऐसा मत करना जिससे मेरी wife को disturbance हो वेन भी हवर्ड को कुछ advance पैसे दे देता है इसके बाद मैं हवर्ड यहां से चला जाता है हवर्ड घर की ओर जाता है और फिर वो अपने ट्रक से कहीं और चला जाता है अब इसके बाद मैं इस तरफ ज़्यदा देरी ना करते हुए वेन सभी को सूटिंग स्टार्ट करने को कहता है अब जैसा कि यह एक पॉर्ण मूवी है तो उसी के एकॉर्डिंग यहां पर इंटीमेशन की सूटिंग स्टार्ट हो जाती है लोरैन को यह सब काफी वीर्ड लग रहा था क्योंकि उसे लगा था कि कोई नॉर्मल एडल्ट मूवी होगी लेकिन ये तो पॉर्ण मूवी होती है इस तरफ अब मैकसिन सिगरट पीने के लिए बाहर निकलती है जिसके बाद में अब वो टहलते हुए पास के जंगल के करीब जाने लगती है वहाँ जाने पर उसे एक लेक दिखती है और फिर मैकसिन का यहाँ पर नहाने का मन होने लगता है मैकसिन अपने कपड़े उतारती है लेकिन हम उसके पीछे देखते हैं कि कोई सक्स खड़ा है लेकिन इस बात से बेखबर मैकसिन लेक में नहाने के लिए चली जाती है अब कुछ देर बाद में नहा लेने के बाद में जब वो लेक से बाहर निकलने वाली होती है तो उसके पीछे से एक क्रोकोडाइल उसकी ओर आने लगता है Maxine को ये बात नहीं पता चल पाती है लेकिन जब तक क्रोकोटाइल उसके नस्दीक आता है उसे पहले ही Maxine बाहर निकल जाती है वो वापस कैबिन की और जाती है जहां उसे घर के पास एक ओल्ड लेडी उसे बुलाते हुए दिख्ती है मैकसिन को ये थोड़ा अजीब लगता है लेकिन वो कुछ सोचे समझे उस घर की और चली जाती है घर के अंदर जाने पर वो यहां की बुरी हालत को देखती है और तभी वो ओल्ड लेडी पीछे से आके कहती है कि क्या तुम नूइंगू पानी पियोगी दोनों लोग बैट के लैमिनेट पीते हैं और फिर बात में दोनों के बीच में कुछ बाते होती हैं वो ओल्ड लेडी मैकसिन से कहती है कि मैं भी कभी तुमारी तरह सुन्दर थी लेकिन अब पूरे हालात बदल चुके हैं ऐसा कहे कर वो उसे चुने के भी कोशिस करती है लेकिन तब तक बाहर हावर्ड आ जाता है जिसके बाद में वो ओल्ड लेडी मैकसिन को यहां से चुके से चले जाने को कह देती है अब मैकसिन पीछे के दरवाजे से निकल कर कैबिन की ओर जाती है तो फिर वेन उससे पूंचता है कि तुम कहा थी क्योंकि अब उसकी बारी आने वाली थी इस तरफ हावर्ड को पता चल चुका है कि उसके घर कोई आया था अब मैकसिन के साथ मैं एक्ट सूट किया जाता है जैसा कि यह पोर्न मुवी की सूटिंग है तो जैकसन बॉबी के बाद अब मैकसिन के साथ मैं इंटिमेट होता है भले ही मैकसिन वेन की गल्फरेंड है इधर Maxon को देखने के बाद में इस Old Lady के अंदर भी feeling जाग गई थी इसके बाद जब वो cabin के करीब जाती है तो वो खिड़की से Maxon को intimate होते हुए देखती है इसे देखके उस Old Lady के और भी अर्मान जाग जाते हैं अब वो घर पर आती है तो तयार होकर वो हावर्ड के पास जाती है वो हावर्ड को seduce करने की कोसिस करती है लेकिन हावर्ड कहता है कि वो कुछ नहीं कर सकता वो भूड़ा हो गया है और उसका हार्ड भी कमजोर है ये सुनने के बाद में ओल्ड लेड़ी अपना मन मार के बिस्तर पर सूने के लिए चली जाती है लेकिन उसके माइंड में अब तो कुछ और भी खतरनाग घूमने लगता है इस तरफ रात में सूटिंग के बाद में अब सभी साथ में बैठे थे तो लोरेन सभी से कहती है कि वो भी इस मूवी का हिस्सा बनना चाती है इस मूवी का हिस्सा बनने के लिए उसे जैक्सन के साथ में इंटिमेट वाला सीन देना पड़ेगा लेकिन उसका बॉयफ्रेंड आरजे इस बात के लिए तयार नहीं होता है एक तो वो अपने मूवी के राइटिंग में फिर बदल नहीं करना चाता और दूसरा कि वो अपनी गल्फ्रेंड को किसी दूसरे के साथ में नहीं देख सकता दोनों के बीच में इसी पर बहाश होती है लेकिन वेन फिर बाहर जाके आरजे को समझाता है कि ये सिर्फ मूवी का एक सीन होने वाला है इससे जादा कुछ नहीं होगा आरजे अभी भी रेडी नहीं होता है लेकिन लॉरेन ऐसा करने के लिए काफी एकसाइट थी अब यहाँ पर एक बार फिर से सूटिंग स्टार्ट होती है जो ना चाहते हुए भी आरजे को सूट करना पड़ रहा है आरजे इस बात से बहुत ही दुखी हो जाता है कि उसकी गल्फन किसी और के साथ में फिजिकल हुई है वो इस बात पर इतना गुसा हो जाता है कि अब वो कार की चावी उठा कर अकेले ही यहाँ से जाने लगता है अब यहाँ से जाते हुए रास्ते में उसे वही ओल्ड लेडी सामने दिखती है आरजे कार रोकर उसके पास में जाकर फूशता है कि क्या हुआ है आपको आप यहाँ क्या कर रही हो जिसके बाद वो ओल्ड लेडी आरजे के करीब होकर उसे भी सेडियूस करने लगती है मगर जब RJ उससे दूर जाने लगता है तो फिर वो ओल्ड लेडी चाकू निकालकर उसे मार देती है वो उस पर कई बार चाकू से स्टैप करती है, इसको मारने के बाद मानो अब इस लेडी को प्लेजर मिल रहा हो अब वो कार की चाबी लेती है और यहां से चली जाती है इस तरफ लोरेन जब नीन से जगती है तो वो पास में आरजे को नहीं पाती है इसके बाद वो बाहर जाकर आरजे को देखने जाती है लेकिन वो यहां पर भी नहीं होता अब वो वेन के पास में जाती है और कहती है कि आरजे उसे नहीं मिल रहा, वो कहीं पर चला गया है, वेन कहता है कि कार यहीं खड़ी है तो वो भी यहीं कहीं ही होगा, लेकिन लोरेन उसे आरजे को साथ में मिलके ढूनने को कहती है, अब दोनों लोग आरजे को ढूनने के ल कील खुच जाती है, और फिर बाद में वो ओल्ड लेडी आ कि अब वेन को भी मार देती है, इधर हवर्ड कहता है कि चलो हम दोनों मिल के उनको ढूनते हैं, रात काफी ज्यादा हो गई है जिसके लिए हमें टॉर्च की जरूरत पड़ेगी, हवर्ड लॉरेन को बेस्मेंट म और चिलाती है, इस चिलाने की आवाज हलकी सी जैक्सन को सुनाई दे जाती है, वो उटके बाहर जाता है तो बाहर उसे हावर्ड टॉर्च के साथ में देखता है, वो बताता है कि उसके वाइफ नहीं मिल रही है, जिसके बाद में अब जैक्सन भी उसके साथ में उसे ढू ने था हवर्ड भी समझ गया है कि इसे कुछ सक होने लगा है जिसके बाद में वो इसे मार देता है इधर लोरेन बाहर निकलने की कोशिस में होती है लेकिन उससे कुछ भी नहीं होता अब इस तरह जब जैक्सन और वेन नहीं बचे थे तो वो ओल्ड लेडी मैक्सिन के कमरे म में आती है और फिर वो अपने कपड़े निकालने लगती है अब इसके बाद में वो उसी के साथ में बेट पर लेट जाती है वो ओल्ड लेडी मैक्सिन को बूरी तरह से चुने लगती है और कुछ समय बाद मैक्सिन की भी आँख खुल जाती है वो खूब देज चिलाती है जिसे सुनने के बाद में Bobby भी जाग जाती है Bobby कमरे से बाहर निकलती है तो वो ओल्ड लेड़ी भी यहां से जा रही थी Bobby को यहां Wayne R.J. और Jackson नहीं दिखती है तो वो बाहर ढूनने के लिए जली जाती है वो लेक की और उनको ढूनने के लिए जाती है लेकिन यहां पर Bobby को वह ओल्ड लेडी पानी के साइड Nude खड़ी हुई दिखती है Bobby उस लेडी के पास में जाकर चादर उड़ा देती है वो उसे पूचती है कि आप यहां पर क्या कर रही हो लेकिन वह ओल्ड लेडी उल्टा हो सी को ही बुरा भला कहने लगती है बॉबी भी यहाँ पर उसको कुछ कहती है जिसके बाद में वो ओल्ड लेडी उसे पानी में ढकेल देती है पानी में गिर जाने पर अब क्रोकोडाइल आके बॉबी को मार देता है अब हावर्ड भी यहाँ पर आता है, वो अपनी वाइफ को यहाँ से ले जा रहा होता है, इधर मैकसिन को ओल्ड लेडी ने चुआ था तो वो जगे को धुलने लगती है, इधर यह ओल्ड कपल मैकसिन को ढूनते हुए गर के पास में आते हैं, लेकिन उन्हें यहाँ पर मैक मेट होते हैं, और इधर हम यहाँ पर यह देखते हैं, कि मैकसिन उनके बेट के नीचे चिपी होती है, मैकसिन अब वहाँ से चुपके से निकल कर बाहर की और जाती है, वो सीधा कार की और जाती है, कार के पास में जाने पर उसको आरजे की देद बाडी दिखती है, इसी द इन दोनों ने यहाँ पर कई लोगों को मार दिया है, अब ये दोनों यहाँ पर इन बॉडिज को ठिकाने लगाने की कोसिस करते हैं, हवर्ड लोरेन की बॉड़ी को खीच के लाता है, लेकिन इसी दोरान उसको हार्ट अटायक आ जाता है, जिसके बाद में उसकी मौत होती है इसे देखकर मैकसिन अप गन पॉइंट करके बाहर निकल कर उस ओल्ड लेडी से ट्रक की चावी पूछती है, वो ओल्ड लेडी बता देती है की चावी वहाँ पर अंदर रखी है, जिसके बाद में मैकसिन जल्दी से अब चावी उठाती है, मगर वो ओल्ड लेडी फिर से ट्रक से उस ओल्ड लेडी को कुचल देती है और फिर मैक्सिन यहां से बच के निकल जाती है अब अगला दिन होता है जो कि प्रिजेंट का डे है यहां पुलिस पता लगाने की कोशिस कर रहे हैं कि यह सब कैसे हुआ यहां पर कोई भी जिंदा सक्स उन्हें नहीं मिलता है लेकिन वो कैमरा उन्हें मिल जाता है जिसमें उस मूवी की सूटिंग हो रही थी और यहीं पर इस मूवी का एंड होता है तो दोस्तों यह थी 2022 की हाल ही में रिलीज होई एक्स मूवी का explanation उम्हीद करता हूँ कि आप लोग ने इस मूवी का explanation को enjoy किया होगा मूवी का explanation अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like करेगा चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो subscribe करेगा आज के वीडियो के लिए बस इतना ही मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए जैहिन वंदे मातरम